गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम में हमेशा Reels अपलोड करते हैं तो इस Reels को बनाकर ज़रूर डालें। ये Reels इस टाइम ट्रेंडिंग में है तो आप अधिकतर trending reels को ही डाला करें। इस Reels को कैसे एडिट करना है, आज के इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी एडिटिंग बताने वाली हूँ, तो video को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी video अपलोड होने की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इस video को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Technology smart support में। Without further delay let's get started. इस Reels की एडिटिंग के लिए हमें इस Reels के ऑडियो को डाउनलोड करना होगा। तो हम इस Reels को ओपन करेंगे और यहाँ पर इस सेंड के आइकन पर क्लिक करेंगे और नीचे हमें कॉपी लिंक का ऑप्शन मिल जा रहा है। इस पर क्लिक करके यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लेंगे। अगर आपके पास ये Reels नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस Reels का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इस Reels के लिंक को कॉपी कर लीजिए। Reels के लिंक को कॉपी करने के बाद हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। अब यहाँ पर इंस्टाग्राम Reels डाउनलोडर सर्च कर लेंगे। अब इस वेबसाइट को ओपन करेंगे और फिर यहाँ पर उस लिंक को पेस्ट कर देंगे जो अभी हमने कॉपी किया है। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर डाउनलोड video पर क्लिक कर लेंगे, फिर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। अब ये मेरा Reels डाउनलोड हो गया है। इस Reels की एडिटिंग के लिए हम वीएन ऐप का यूज़ करेंगे, तो आप वीएन ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। और अब हम वीएन ऐप को ओपन कर लेते हैं। अब प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर न्यू प्रोजेक्ट पर। अब हम यहाँ पर अपने आठ video को चूज़ कर लेंगे। उसके बाद इस आइकन पर क्लिक कर लेंगे। ओरिजिनल पर क्लिक करके नाइन रेशो सिक्सटीन कर लेंगे और लास्ट में हमें इस ऐप का वाटरमार्क मिलेगा, इस पर क्लिक करके इसे यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। और फिर अब हम इसमें म्यूज़िक को ऐड कर लेते हैं। तो टैप टू ऐड म्यूज़िक पर क्लिक करेंगे और फिर म्यूज़िक पर। और अब यहाँ पर माई म्यूज़िक पर आ जाती है और फिर एक्सट्रैक्ट फ्रॉम video को चूज़ करेंगे और ओके कर लेंगे। और अब जो अभी हमने Reels को डाउनलोड किया है उसे चूज़ करेंगे और यहाँ पर कोई नाम दे देंगे इस फाइल का और फिर इस न्यू पर क्लिक करेंगे यहाँ पर कोई नाम डाल देंगे और क्रिएट एल्बम पर क्लिक करेंगे। अब इसे चूज़ कर लेंगे और फिर यूज़ पर क्लिक करेंगे और अब राइट के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद अब हम इस पहले वीडियो को चूज़ करेंगे और फिर ट्रिम पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर वन सेकेंड लिखा हुआ है, इसे चूज़ कर लेंगे। उसके बाद इस आइकन पर क्लिक करके दूसरे वीडियो पर आ जाते हैं और यहाँ पर 0.86 टाइप कर लेंगे। उसके बाद राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब हम इस आइकन पर क्लिक करके तीसरे वीडियो पर आ जाते हैं और यहाँ पर 0.85 टाइप कर लेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब चौथे वीडियो पर आ जाएंगे और यहाँ पर 0.80 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब पांचवें वीडियो पर आ जाएंगे और यहाँ पर 0.70 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब इसी तरह से छठवें वीडियो पर आ जाते हैं और यहाँ पर वन सेकेंड को चूज़ कर लेंगे। अब सातवें वीडियो पर आ जाते हैं और यहाँ पर 1.10 सेकेंड टाइप कर लेंगे। उसके बाद राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब आठवें वीडियो पर आ जाएंगे और यहाँ पर 1.11 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे और अब राइट के आइकन पर क्लिक कर लें। अब ये जो पहला वीडियो है इसके बाद इस लाइन को लाएंगे और फिर यहाँ पर जो प्लस का आइकन है इस पर क्लिक करेंगे। फिर मटेरियल को चूज़ करेंगे और यहाँ से ब्लैक फ़ोटो को चूज़ कर लेंगे। अब इस ब्लैक फ़ोटो को चूज़ करेंगे और फिर ट्रिम के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर 0.70 टाइप करेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब ये जो ब्लैक फ़ोटो है इसे चूज़ करेंगे और यहाँ पर डुप्लीकेट लिखा हुआ है तो इसे डुप्लीकेट कर लेंगे और इसमें से एक फ़ोटो को हम इस वीडियो के बीच में लाएंगे। इसी तरह से इसे दूसरी बार डुप्लीकेट करेंगे और फिर से सभी वीडियो के बीच इस ब्लैक स्क्रीन को लगा देना है इस तरह से। तो हम इस ब्लैक फ़ोटो को सभी वीडियो के बीच लगा लेते हैं।
तो अब हमारा वीडियो रेडी हो गया है। अब हम इसे एक बार प्ले करके चेक कर लेते हैं। जब आप इंस्टाग्राम पर इस reels को एडिट करके अपलोड करिएगा तो मुझे टैग करना ना भूलिएगा। मेरे अकाउंट का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। उसके बाद अब हम यहाँ से इसे एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो इस आइकन पर क्लिक करेंगे और इसे हंड्रेड परसेंट हो जाने देते हैं। और अब हम दिखा देते हैं कि हमारा वीडियो कैसा बना है। इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के reels को एडिट कर सकते हैं। trending reels से रिलेटेड मैंने और भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और आगे भी मैं इसी तरह से वीडियोस बनाने वाली हूँ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि जब भी मैं वीडियो को बनाऊँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस वीडियो को देखकर अपने reels को एडिट कर पाएँ। मैं अगला reels tutorial कौन सा बनाऊँ, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ।